नमस्कार यूपी स्कॉलर्षीप 2021-22 के अपडेट्स के लिए आप देख रहे हैं फिल्ड का सबसे भरुसे मच चैनल प्रकास से जूटिक तो गैस यूपी स्कॉलर्षीप के रिगार्डिंग एक बैड निउस है और एक अच्छी ख़बर भी है अच्छी खबर यह है कि तीन क अफिसियल अपडेट भी है आडिकल भी सामने निकल के आया है लाइब आपको अपना इसकुलर्षीप का पैसा कहां से चेक करना है सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो में नतलक बने रहेगा उड़ो स्टाट करने सब आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस की तरफ से दिनांग तीन दिनांग के यहां पी देखे चार चार दोजा बाइस के द्वारा एनाइसी पोर्टल पर अविदक पत्रों की स्टेटस कारड़ सहित अपडेट करने का अन्रोथ किया गया यानि की चार अप्रेल को कुछ लोगों का स्टेटस अपडेट हुआ तो एक नव लाख सामाने विद्यार्थियों को नहीं हो सकी सोल्क भर पाई तो एक बड़ी अपडेट है जनरल कर्टेगरी के चात्रों के लिए अलाकि वीडियो सभी को देखना इंड तक आगे मैं बातें बताने वाला हुं बजट के रिगार्डिंग भी तो देखे इससे कारल भुक्तान प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी नतीजन अब विद्यार्थियों को भुक्तान नहीं हो पाएगा तो यह जो लाइन है यह थोड़ा सा मतलब प्रावलम कर रहा है क्योंकि गाइस भुक्तान अब नहीं होगा जनरल कर्टेगरी के चात्रों की पाई योजना का लाब देती थी चार दिन पहले खत्म हुए बित्वर्डस में सामाने वर्गे के कुल टोटल 5.6 लैख इस्ट्रेंट्स को करीब 570 करोड रुपए का भुक्तान किया गया से इस पात विद्यार्थियों को भुक्तान के लिए सासन से 174 करोड रुपए का प ऐसे मैं आपको बता दूं कि 31 तारी की साम पांच बज़े सासन से पुनर नियोग के अनमती मिली जितना कम समय बचा था उतने पिफमे साप्ट्रेंट से बुक्तान की प्रक्रिया नहीं पूरी हो पाई सामाने वर्ग के विद्यार्थियों के लिए उसना बजट निधारित है इसलिए दे जो है वो अगले विद्यवर्स में ट्रांसफर नहीं होती है तो अधिकारियों का कहना है कि अगर पुनर रियोग की अनमती के से समय मिल जाती तो छूटे हुए जो करीब तीन दसमनों टूपॉइंट लाग विद्यार्थी थे उनहीं भी छात्रवित्ति के आप मल जाता है बहुत चीजें बहुत सारी डाउट्स आपके जहन में उठ रहे होंगे इस आर्टिकल को देखने के बाद इन बातों को सुनने के बाद देखें मैं आपके सारी डाउट्स क्लियर कर दूँ यहां पर बताया जारा कि 31 की साम को 174 करोड रूपय का जो बजट आपके पास सिस्टम नहीं है तो आप एक अप्रैल को भी तो कर सकते थे नियम बनाता कौन है इंसान ही बनाता है तोड़ता कौन है इंसान ही तोड़ता है मगर यहां पीनों नहीं तोड़ा और इसका खामयाचा जनरल कटेगरी के जो बेचारी जहात्र है उनको मिलेगा और बजट जो है वो पारी तगर हुआ तो scholarship देना श्रीयत है इसके regarding आपका क्या विचार है कमेंट करके बताईएगा क्योंकि कहीं न कहीं ये गलत है आप देने को तो पिछली बार अप्रेल में भी दिये थे न उस टाइम सारे रूल रेगुलेशन का क्या हुआ था इस बार भी अब दे सकते हैं मगर वही हाल है न जिनको नहीं देना होता है तो कुछ न कुछ तो बहाना ही दे ही देते हैं मगर वहीं राहत की अप्रेट के हमारे साथ ही है मानायोटी के उनके लिए आ रही कि उनके लिए जो scholarship है उनकी 15 अप्रेल तक भेज दी जाएगी और वहीं पर य पाने के लिए किसी भी प्रकार किया दो यूपी स्कॉलर सिपो यूपी टैबलेट स्मार्टफोन यूपी बोड के एक्साम रिजल्ट एक्सवाइट जो भी बैकेंसी हो हरी का ब्रेट को पाने के लिए सिंपली आपको बेस्ट रोजगार जो सर्च कर देना होम पेज पर आ करेंगे तो आपका जो सावी कटेगरी हो क्लिक करके अपना देख लेना यहां से देखिए आपको जो कुछ भी लिंक एक-दो मिल जा रहा है कई सारे उस पर आपको काम कर लेना प्लिक करके आपको पैसा चेक करना है आप लोग जानते ही हैं तो चलिए कमेंट करके बदाइ हां पर देखें जो बड़ा जटका है वो चात्रों को लग चुका है और आने वाले समय में जनरल का टेगरी के चात्रों के उमीद कम ही जताई जा रही है हलाके हम लोगों ने ट्वीटर पर ट्वीट भी किया आवाज भी उठाया मगर भू सारी चीजसें ब्यर्थ गई बह पहरों का नगर है साहब जरा जोड से चिलाएं तो जो भी हो अब कमेंट करके बताईएगा कि सही हुआ कि गलत हुआ बजट होते हुए भी चात्रविती नहीं मिल पा रहा है मैं आप से कह रहा था ना कि भाई बजट है मगर आप लोग यकीन नहीं कर रहे थे तो बजट है मगर जात्रविती नहीं देंगे ये अपडेट है वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करना दोस्तों में सेयर करना बाकी का और भी जो भी इंफार्मेशन होगी उसकी अथेंटिक अपडेट पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब परके बेल आइकन को सरूर प्रेस करना वो भ मिलेगी जैनल कटेगरी के छात्रों को अब जात्रविती नहीं मिलेगी इस आर्टिकल के हिसाब से मैं फिर कह रहा हूं थैंक्स पर वाचिंग जैहिंद वंदे माधरम